हाई अब्रिवान माइनेम इतलुपा मुदरा आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे तो दोस्तों आज के वीडियो में आप सब के साथ एक उप्टन मास्क का रिब्यू से आप करने बली हूँ जो की यह केया सेट का जिस प्रोड़क्ट के बारे में बात करें थी यह है देख सकते हैं इसका पैकेजिंग भी कितना मतलब साही टाइट का है यह साही उप्टन है अब कोई फंक्शन बगेरा में जाना है तो आप 15 डेस या वान मन्थ पहले इसको ट्राय करना मतलब यूज करना स्टार्ट कर देजेगा तो यह क्या करागा आपके स्कीन को अच्छ इसको यूज करके दिखते हैं यह किसा काम करता है तो यह केया सेट का अरोमा थेरेपी साही उप्टन प्याक है और इसका प्राइज है 4.99 रूपीज और इसका सेर्फ लाइब 2 यह तक है इसका सेर्फ लाइब तो आप इसको 2 यह तक आराम से यूज कर पाएंगे तो चले इसका आपको लगा के दिखाती हूं और इसका क्वांटिटी है 1.60 ग्राम जो की बहुत एक अच्छा क्वांटिटी है तो चले पैकेजिंग कुछ ऐसा है लाइट पिंक कलर का जो की बहुत अच्छा मतलब बढ़िया लगा मुझे इसका पैकेट तो इससा पैकेट है बहुत ही सुन्दर सा पैकेजिंग है साई टार्प का है साई उप्टन इसके लिए है इसका नाम तो इसमें कोई भी स्पैक्टूला बगेरा नहीं दिया गया है अगर दिया गया है तो इसका ये सेल दिया गया है तो चले आपको लगा के दिखाती हूं कुछ इसा स्टॉपपर में दिया गया है मेरे पास अब भी अपली किटर नहीं तो मैं अपने फिंगर में यूज करती हूँ तो कोई प्रब्लम नहीं अगर आप मतलब घर में बहुत ज़्यादा परसन है तो आप इसको निकाल के आप यूज कर पाएंगे इसका स्मेल भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है यह बहुत ही क्रीमी है इससे क्या होगा कि यह आपके स्कीन को ड्राइ नहीं करेगा यह भी लाइट पिंग कलर का है यह अलिब ओयल है इसमें कस्तूरी टॉर्मरिक है इसमें मौरोकॉन लाबा क्ले है इसमें ओरेंज पाउडर है इसमें सैफरोन कलावर है रोज है इसमें जो पेटल है बहुत सारे इसमें मतलब इंगेडियन्स है जो कि उप्टन में डाले जाते हैं इंडियन सादियों में जो हल्दी बगड़ा होता है उसमें डाले जाते हैं जो कि हमरे स्किन को अच्छा सा ब्राइटनिंग इफेक्ट देता है तो यह मैं अपने फूल फेस में अपलाई कर देती हूं आप 10-15 मिनिट के बाद इसको वास कर लेंगे तो मैं आपको मिलती हूं 10-15 मिनिट के बाद तो मैं अभी अपने फेस को वास कर देती हूं यह पूरा मतलब ड्राइ नहीं हुआ है जैसे कि बताई तो चलिए इसको वास करके देखते हैं कि यह कैसा काम किया है तो गाइस मैंने अपने फेस को वास कर ले ओं देख सकते हैं कितना बढ़िया सा गलो आण्ड मतलब एक इभीन तोन आ गया है मेरा बहुत ही अच्छा लग रहा है मेरा स्कीन एक ही बार मतलब इसको मैंने पहली बार यूज की हूं कितना अच्छा रेजल दिया है तो अगर इसको में कॉंटिनियूसली उस करूंगी तो सोच सकते हैं कितना बढ़िया रेजल देगा तो मुझे तो यह फेस मास्क बहुत ही अच्छा लगा और यह नॉन ड्राइंग है जैसे बुलाता तो बैसा ही है तो आप इसको एक बार जर सुक्टन जो की है के असेट का साही थे सुक्टन तो आपको तो इसको जोड़ी ट्राय करना चाहिए अगर कोई साधी बगेरा पंशन बगेरा में आपको जाना है तो एक महीने पहले इसको यूज करना स्टार्ट कर दीजिएगा और देखिए कितना अच्छा मैं पहली बार इसको यूज की हूँ मुझे तो अमेजिंग लगा है अब आपको आजता मेरा विड्यो यह अच्छा लगा है अगर अच्छा लगा है तो लाइक कि जिए कॉमेंट की जिए हम इंस क्र Ó shelf कर दीजिएगा तो मिलते और एक वीडियो के साथ तब तके लिए हैप अपना कहार झाल झाल